नमस्कार दोस्तों, stock market हिंदी में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच micro cap stocks के बारे में, जिनकी मार्केट कैप 1000 और उससे कम की है। जी हाँ फ्रेंड्स, साइज़ के हिसाब से बहुत छोटी कंपनी है, लेकिन आप इनके परफॉर्मेंस और रिटर्न को देखेंगे तो ये कंपनियाँ बहुत ही बेहतर प्रदर्शन करके अच्छा खासा रिटर्न बनाकर दे रही है अपने इन्वेस्टर्स को। और दोस्तों, micro cap stocks हैं तो ये भी ध्यान रखिए कि ये वोलेटाइल काफ़ी ज़्यादा होते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, रिटर्न जैसे जैसे बनता है उसी हिसाब से इनके साथ रिस्क भी जुड़ा हुआ है, तो आप अपने लिमिट में ही रहकर इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। ऐसी छोटी कंपनियों में छोटा इन्वेस्टमेंट बहुत हो गया। जी हाँ फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, और साथ ही जो भी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी हिट कर सकते हैं, ताकि आने वाली क्वालिटी स्टॉक्स की अपडेट आपको लगातार मिलती रहेगी। तो दोस्तों, सबसे पहले स्टॉक का नाम है DHP India limited. जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं एट प्रेजेंट ये कंपनी मात्र 438 करोड़ का मार्केट कैप रखती है। आर ओ सी आर ओ ई देख सकते हैं कंपनी के 30% का आर ओ सी ई है और आर ओ ई है 23% की। इस स्टॉक को हमने बहुत ही सस्ते लेवल से कवर करते आ रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आज देखेंगे स्टॉक का प्राइस जो है वो 1500 के अराउंड देखने मिलता है और जिसकी 52 वीक हाई 1700 रह चुकी है। और इस स्टॉक को हम तकरीबन 600 650 के प्राइस रेंज से कवर करते आ रहे हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो बहुत बढ़िया कंपनी है जो शानदार तरीके से ग्रोथ देखने मिलता है। मात्र 28 करोड़ की डेप्ट है, रिजर्व 147 करोड़ का है। एट प्रेजेंट इस स्टॉक का अगर इंट्रिंसिक वैल्यू देखेंगे तो 3000 के आसपास देखने मिलता है, यानी कि ये स्टॉक इस प्राइस पर भी इनके हिसाब से काफ़ी फेयर वैल्यूएशन पर मौजूद है। जी हाँ फ्रेंड्स, स्टॉक का पी भी आप देख सकते हैं जो 10 का है, जबकि इंडस्ट्री का पी 47.7 का है। तो इस समय मुझे लगता है कि ये स्टॉक फिर से बुलिश मोड में आता देखने मिल रहा है। जी हाँ फ्रेंड्स, काफ़ी समय से ये स्टॉक अपने 52 वीक हाई से एक कंसोलिडेट कर रहा था, लेकिन अब जो लग रहा है कि ये ऊपर की तरफ काफ़ी शानदार मूवमेंट दे सकता है। तो DHP India इस कंपनी को आप खास करके ध्यान में रखिए अपने। जी हाँ फ्रेंड्स, आगे बात करते हैं इस कंपनी के सेल्स ग्रोथ और परफॉर्मेंस की। तो देख सकते हैं आप कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ कंपनी की क्या रही है, जो 20-21% की है पिछले पाँच सालों में। प्रॉफिट ग्रोथ भी आप देख सकते हैं तो 22-26% का रहा पिछले पाँच सालों में। लास्ट थ्री इयर्स में 38% का भी प्रॉफिट ग्रोथ कंपनी ने दिया है। तो शानदार ग्रोथ देखने मिलता है। रिटर्न ऑन इक्विटी भी बढ़िया है, देख सकते हैं 20% के अराउंड, और साथ ही साथ कंपनी अच्छे खासे रिटर्न भी बनाकर दे रही है।
देख सकते हैं पिछले एक सालों में स्टॉक प्राइस ने 150 परसेंट का रिटर्न देखने मिलता है और वहीं लास्ट थ्री इयर्स में 47 परसेंट का सी रहा और लास्ट टेन ईयर्स में भी स्टॉक प्राइस का जो सी है वो 47 परसेंट का है। तो शानदार कंपनी का परफॉर्मेंस रहा है। इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी देखेंगे तो यहाँ भी प्रमोटर्स की अच्छी खासी होल्डिंग है 73.42 परसेंट की और एफ आई फिलहाल नहीं है और डी भी इसमें एंटर नहीं किए हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो डी एच पी इंडिया एक ऐसी कंपनी है जो इंजीनियरिंग सेगमेंट में कामकाज करती है, लाइक एलपीजी रेगुलेटर्स और उसकी एक्सेसरीज बनाती है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ज़रूर विजिट कर लीजिएगा, जहाँ से आपको इस कंपनी की इन्फॉर्मेशन डीप में मिल जाएगी। तो अब चलते हैं अगले स्टॉक की तरफ। तो कंपनी का नाम है नाहर पॉलीफिल्म्स लिमिटेड, जो बी ओ पी पी फिल्म्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस कंपनी का मार्केट कैप देख सकते हैं तो मात्र 770 करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस 313 के आसपास ट्रेड कर रही है और 52 वीक हाई 601 रुपये का है। यानी कि एट प्रेजेंट आपको ये स्टॉक काफ़ी बेहतर सस्ते वैल्यूएशन पर आते देखने मिल रहा है। तकरीबन 50 परसेंट के डिस्काउंटेड प्राइस पर मौजूद है। स्टॉक का पी देख सकते हैं 7.37 का है, जबकि इंडस्ट्री का पी है 14.4 का। और स्टॉक की इंट्रिंसिक वैल्यू भी आप देख के समझ सकते हैं 389 के अराउंड है। तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक भी एट प्रेजेंट लेने लायक है। जी हाँ फ्रेंड्स, आगे फाइनेंशियल कुछ डेटा भी देखते हैं तो आर ओ सी आर ओ ई दोनों ही 14 परसेंट पर है और कंपनी के ऊपर डेप्ट देख सकते हैं 173 करोड़ की डेप्ट है, डेप्ट टू इक्विटी 0.19 की है। रिजर्व भी देख सकते हैं 900 करोड़ के अराउंड कंपनी के पास रिजर्व भी देखने मिलता है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए पिछले पाँच सालों में कंपनी में फोर्टीन परसेंट के अराउंड सेल्स ग्रोथ नजर आती है और पिछले तीन सालों में ट्वेंटी थ्री परसेंट की सेल्स ग्रोथ देखने मिलती है। कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखा जाए तो वो भी ठीक ठाक ही है। जी हाँ फ्रेंड्स, लास्ट थ्री इयर्स में हंड्रेड परसेंट तक का कंपनी का प्रॉफिट रहा है और लास्ट फाइव इयर्स में थर्टी नाइन परसेंट का। और ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में भी कंपनी का परफॉर्मेंस देख सकते हैं, सेल्स ग्रोथ सेवेंटी टू परसेंट पर चल रहा है और प्रॉफिट ग्रोथ फिफ्टी थ्री परसेंट पर। तो दोस्तों कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ दोनों भी बढ़िया हैं। और रिटर्न की बात करूँ तो लास्ट थ्री इयर्स में हंड्रेड एंड एट परसेंट के एनुअल ग्रोथ से कंपनी ने रिटर्न दिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, लास्ट फाइव इयर्स में फोर्टी वन परसेंट का सी रहा और लास्ट थ्री इयर्स में थर्टी परसेंट का। आर ओ ई देख सकते हैं तो नौ से बारह परसेंट का देखने मिलता है, जो ठीक ठाक ही माना जाएगा। आगे बात करते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो ये भी देख सकते हैं आप 70.65 परसेंट की प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है। एफ आई एस फिलहाल zero point one nine percent से मात्र होल्डिंग रखे हैं और D I S zero point zero one percent से। तो दोस्तों नाहर पॉलीफिल्म्स का जो प्राइस लेवल चल रहा है फिलहाल 300 का, इस लेवल से मुझे बहुत सही लग रहा है कि अभी आप एंट्री करके चलेंगे तो आपको शॉर्ट ड्यूरेशन में भी अच्छा खासा प्रॉफिट हो सकता है इस कंपनी में। कंपनी की फाइनेंशियल्स ख़राब नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, जिसकी आगे हमने बात की, आपको चाहिए तो आप ईयरली परफॉर्मेंस भी देख सकते हैं। जो पिछले चार पाँच सालों का अगर हम डेटा देखें तो आप देख सकते हैं कंपनी की सेल्स रिवेन्यू किस तरह से ग्रो कर रही है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी कहाँ से कहाँ पहुँच चुका है इन पाँच सालों में, और मार्जिन भी देख सकते हैं, पहले मार्जिन कितना कम था 2018-19 में, और अभी जो मार्जिन है कंपनी का वो 20 टू 24 परसेंट तक देखने मिलता है। साथ ही नेट प्रॉफिट भी देखेंगे तो ये भी ग्रोथ में चल रहा है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल जो भी प्रेशर के कारण स्टॉक प्राइस नीचे आया है तो ये एक अपॉर्चुनिटी है जहां आप फ़ायदा उठाकर चलेंगे तो अच्छा होगा। दोस्तों अब बात करते हैं अगले स्टॉक की, तो कंपनी का नाम है सेक्सॉफ्ट लिमिटेड। जी हाँ फ्रेंड्स, जो आईटी सेगमेंट से बिलोंग करती है। एट प्रेजेंट कंपनी का मार्केट कैप देख सकते हैं मात्र 1087 करोड़ का मार्केट कैप है, तो बहुत छोटी कंपनी है। स्टॉक प्राइस 100 के लेवल पर देखने मिलता है और स्टॉक का 52 वीक हाई 138 रुपीज़ का है। पी की बात करें तो 15.6 का पी है, जबकि इंडस्ट्री का पी 30 का है। तो ये भी स्टॉक कह सकते हैं कि अपने फेयर वैल्यूएशन पर ही ट्रेड कर रहा है। आगे देखा जाए कंपनी का जो है आर ओ सी देख सकते हैं जो 26 परसेंट का है, आर ओ ई भी 22 परसेंट के अराउंड है, तो दोनों भी बढ़िया हैं। डेप्ट की बात करें तो मात्र 20 करोड़ की भी डेप्ट नहीं है कंपनी पर। जी हाँ फ्रेंड्स, रिजर्व देख सकते हैं 336 करोड़ का रिजर्व देखने मिलता है। तो सेक्सॉफ्ट लिमिटेड इस कंपनी के अगर आगे हम डेटा देखें, सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ किस तरह से चल रहे हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो कंपनी का ओवरऑल सेल्स ग्रोथ भी बढ़िया है जो 10 से 15 परसेंट का है लॉन्ग रन में, और प्रॉफिट ग्रोथ 20 से 30 परसेंट का है, तो कोई ख़राब नहीं माना जाएगा। आर ओ ई भी देख सकते हैं 20 परसेंट के अराउंड हर साल रही है पिछले 10 सालों में भी, तो ये भी बढ़िया है। स्टॉक प्राइस के सी जी आर को बोलूँ तो कंपनी हर साल ही अच्छे रेट से रिटर्न भी बनाकर दे रही है। जी हाँ फ्रेंड्स, देख सकते हैं 37 परसेंट का सी जी आर है पिछले 10 सालों में, लास्ट थ्री ईयर्स में 62 परसेंट का है, लेकिन फिलहाल एक साल से इस स्टॉक में इतनी ज़्यादा तेज़ी देखने नहीं मिल रही है, जो मात्र 8 परसेंट का रिटर्न बनाकर दी है। जी हाँ फ्रेंड्स, बाकी देख लेते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रमोटर्स की जो हिस्सेदारी है 68.15 परसेंट की है, F I three point eighty three percent और D I zero point twenty twenty eight percent का हिस्सेदारी बनाए रखे हैं। तो इस कंपनी पर भी आप जरूर ध्यान दीजिए, एक माइक्रो कैप स्टॉक है, अपने फेयर वैल्यूएशन पर ही ट्रेड कर रहा है, ये भी समझ लीजिए आप। जी हाँ फ्रेंड्स, अब बात करते हैं अगले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है सार्थक मेटल्स लिमिटेड। जी हाँ फ्रेंड्स, इस कंपनी को देखा जाए तो मात्र 184 करोड़ का मार्केट कैप है। देख सकते हैं आप भी, 52 वीक हाई 169 का है और करंट प्राइस 134 के लेवल पर ट्रेड कर रही है।
देखा जाए आरओसी बहुत शानदार नज़र आता है जो 40 परसेंट का है। आरओई भी देख सकते हैं 38 39 परसेंट की। और आगे बात करूँ कंपनी पर डेप्ट की तो ना के बराबर डेप्ट है, मात्र 10 करोड़ की डेप्ट है। डेप्ट टू इक्विटी 0.12 का है। रिजर्व देख सकते हैं 72 73 करोड़ की रिजर्व है। इनके इंट्रिंसिक वैल्यू को देखा जाए तो टू फोर्टी फोर रुपीज़ निकल के आता है, यानी कि एट प्रेजेंट ये स्टॉक बहुत ही सस्ते वैल्यूएशन पर है, ये भी आप समझ सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आगे देखते हैं कंपनी की ग्रोथ कैसी रही है। तो फाइनेंशियल ग्रोथ को देखा जाए तो compounded sales growth, profit growth आप दोनों भी देख सकते हैं, दोनों में कोई भी कमी नहीं है। स्टॉक प्राइस के सी को भी देखा जाए तो पिछले तीन सालों से इस कंपनी में भी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिया है। और रिटर्न की बात करूँ तो 99 परसेंट का रिटर्न इनका एनुअल रहा है हर साल। आरओई भी देख सकते हैं 20 से 24 परसेंट का देखने मिलता है, जो बिल्कुल भी ख़राब नहीं कहा जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी देख लेते हैं तो यहाँ भी 70 परसेंट के अराउंड प्रमोटर्स की हिस्सेदारी है। एफ आई फिलहाल लेटेस्ट क्वार्टर में अपनी होल्डिंग बनाए है मात्र 0.41 परसेंट से। तो सार्थक मेटल्स इस कंपनी को भी आप ज़रूर अपने रडार में रखिए। सो फ्रेंड्स, अब तक की जो मैंने जो भी कंपनी बताई है, तीनों कंपनियां फिलहाल अपने इंट्रिंसिक वैल्यू से भी कम प्राइस पर मिल रहे हैं। कहीं ना कहीं ये अपने फेयर वैल्यूएशन पर ही ट्रेड कर रहे हैं, इस बात का भी आप खास ध्यान रख के इन्वेस्टमेंट करने का सोच सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, बाकी कंपनी छोटी है तो रिस्क उतना ही ज़्यादा है जितना ज़्यादा कंपनी से रिटर्न की एक्सपेक्टेशन रखते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, तो अब बात करते हैं अगले स्टॉक। तो उस कंपनी का नाम है डीपी वायर्स लिमिटेड। जी हाँ friends, company steel wire, plastic product और प्लास्टिक फिल्म्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। और आगे देखा जाए तो इस कंपनी का मार्केट कैप देख सकते हैं मात्र 600 करोड़ का मार्केट कैप है। अभी 430 के प्राइस पर मिल रही है और 52 वीक हाई 500 रुपीज़ का है। स्टॉक पी 18 का है और आगे बात करो इंडस्ट्री का पी 17.5 का है। आर ओ सी, आर ओ ई देख सकते हैं दोनों भी बढ़िया है, 27 टू 28 परसेंट का आर ओ सी है और आर ओ ई है 21 परसेंट का। डेप्ट बिल्कुल भी ना के बराबर है, मात्र 4 करोड़ 34 लाख का डेप्ट है कंपनी पर। और रिजर्व देख सकते हैं 154 करोड़ की है। स्टॉक का इंट्रिंसिक वैल्यू देख सकते हैं तो 681 का है, यानी कि ये भी अंडर वैल्यूड स्टॉक माना जा सकता है। जी हाँ फ्रेंड्स, आगे बात करते हैं कंपनी के परफॉर्मेंस की। तो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ के हिसाब से देखा जाए तो कंपनी का परफॉर्मेंस कोई ख़राब नहीं है। जी हाँ फ्रेंड्स, बेहतर सेल्स ग्रोथ देखने मिलता है और प्रॉफिट ग्रोथ भी शानदार देखने मिल रही है। साथ ही स्टॉक ने अच्छे खासे रिटर्न भी बनाकर देते आई है। देख सकते हैं पिछले तीन सालों का compounded annual growth rate 84 percent का रहा है और पाँच सालों में 42 परसेंट का। तो ज़बरदस्त कंपनी है, अच्छे खासे रिटर्न बनाकर दे रही है। आरओई भी देख सकते हैं बीस इक्कीस परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी भी जनरेट कर पा रही है कंपनी। तो कोई भी इस कंपनी में फ़िलहाल मुझे दिक्कत देखने नहीं मिल रही है। सो फ्रेंड्स, ये पांचों स्टॉक्स जो हमने कवर किया आज की वीडियो में, आप इनका नाम लिख लीजिएगा और एक बार अपनी स्टडी खुद भी कीजिए कि कैसे परफॉर्मेंस रहे हैं और डीपली इनका फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी एनालाइज कीजिए। और अगर आपको सही लगता है तो आप ऐसे छोटे स्टॉक्स में भी लिमिटेड अमाउंट में इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो खास करके इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपनी खुद की भी एनालिसिस जरूर कीजिए। जी हाँ फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई हो। सो दोस्तों, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही जो भी चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी हिट कर सकते हैं ताकि क्वालिटी स्टॉक्स की अपडेट उनको लगातार मिलती रहेगी। जी हाँ फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का।